आपको दिखा रहे हैं देखिए हम लोग लेके जा रहे हैं विस्की को होस्पिटल मेरा भाई और मेरे अनमल दोस्ट के साथ तो अभी चलिए ले जाते इसको होस्पिटल अद देखिए हम लोग लेके जा रहे हैं इसकी को होस्पिटल बहुत ज्यादा तवियत खराब है वुल्टी को बहुत खाने रहा है तो गाइस अभी देखने को मिलेगा पब्लिक रियक्शन बहुत हाड पब्लिक रियक्शन तो देखते रहे आप लोग वीडियो में बने रहे और मजे लेते रहे देखिए गाइस देखके नहीं लगता है कि विस्की का तवियत खराब है कितना फूर्टी में है गाइस देख सकते है कि विस्की फूर्टी में जा रहा है हुआ है हुआ है और मैं बता रहा हुआ कि विस्की का जो पुराना पट्टा था वह फट चुका है गाइस तो गाइस हम नया पट्टा ले रहे यह कल ही मंगवाया है हमने कैसा लगा आप बता दीजे पट्टा कैसा है हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 ह झाल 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 है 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 और थोड़ा साही है इसके बाद हम लोग पहुंचने वाले है इसकी को डॉक्टर भिखाऊंगा गाइच देखो गाइच इधर सब का ट्रीटमेंट चल रहा है देखो हमारा विस्की भी डर रहा है पूरा जाने के लिए देखो यह हस्पिटल है जाने के लिए रहा है और रहा है अब जाने के सब्सक्राइब देखोंच्ट अराइब यहाँ जाने के लिए हैं विस्की कावी के टेंपरेचर चेक हो रहा है बुकार वाइज किने देख रहा है हमारा डॉक्टर साहब हुए ॥ हुए भी हुए भी हुए कि अ काई तो देखिए हम लोग विस्की के लिए दवाई अगेरा ले चुके हैं देख लीजिए और यह थोड़ा ग्रेवी भी ले चुके हैं बोला कि डॉक्टर खिलाने के लिए तो काई सभी जा रहे हम लोग विस्की को स्वी लगवाने बहुत लेट हो गिया क्योंकि एक्चु इसके बाद ATM जाना पढ़ा, ATM से निकालना पढ़ा तो गाई सभी जा है हम लोग फिर से आचुके हैं तो गाई इनको injection लग चुका है तो गाई लग चुका इंजेक्शन कि डोक्टर वीडियो बनाने नहीं दे रहा था अंदर इसलिएम लोग वीडियो बना नहीं पाए गाइशका दवाई अगरा भी ले चुके है बता दिया है कि कैसे खिलाना है कैसे फिलाना है तो अभी चलते हम लोग घर की तरफ तो गाइड यो यही तक है तो गाइड मैं वीडियो को बीच में एक बार भी नहीं बोला हूँ थोड़ा सो सपोर्ट कीजिए लाइक कीजिए सेर कीजिए सस्क्राइब कीजिए गाइड और जो सस्क्राइब कर चुके उसके उसको दील से धन्यवाद